Hello friends, इस video में हम लोग अपने Facebook आईडी अकाउंट का Facebook username mean जो profile link का URL होता है उसे change या customize करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको पता नहीं कि Facebook profile link का URL क्या होता है और इसे change या customize करने के क्या फ़ायदे हैं, तो चलिए मैं इसे आपको लाइव एग्जांपल बता देता हूँ। तो जैसे ही आप अपने Facebook ऐप को ओपन करेंगे, ओपन करने के बाद आप अपने प्रोफाइल पर क्लिक करेंगे। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद जैसे ही आप इस थ्री थ्री डॉट्स पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ your profile link के नीचे एक लिंक URL दिखता है, H T T P S colon double slash W W dot Facebook dot com slash, और यहाँ आपको स्लैश के बाद profile dot P H D I D इतना बहुत सारा लंबा लंबा मतलब टेक्स्ट दिख जाता है। तो इसे हमें शॉर्ट करना है, मतलब Facebook डॉट कॉम स्लैश और उसके बाद से आपको एक यूनिक नेम देना है जो आप चाहते हैं और जो Facebook पर अवेलेबल होगा। तो उसे हम लोग इसे बड़ा बड़ा है तो इसे हमें customize करना है। तो customize करेंगे और जैसे ही इसे कॉपी करके कहीं भी क्रोम ब्राउज़र में, क्रोम ब्राउज़र के सर्च में या गूगल के सर्च में कॉपी करेंगे तो डायरेक्ट हम अपने Facebook प्रोफाइल पर पहुंच जाएंगे। तो मतलब हमें ये लंबा profile link है तो इसे हमें शॉर्ट करना है, मतलब ये जो स्लैश के बाद profile dot P H D I D इतना लंबा है तो हमें इसे शॉर्ट करना है और अपना एक यूनिक नेम मनपसंद का सिलेक्ट करना है। तो ये हमें सिलेक्ट या customize करना है। तो चलिए इसे customize या change कैसे करते हैं यह जान लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आप अपने आप अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। अगर आप इसमें अपने क्रोम ब्राउज़र में Facebook अकाउंट को लॉगिन नहीं किए हैं तो लॉगिन कर लीजिएगा। इस पर मैं ऑलरेडी एक video बना चुका हूं। और Facebook अकाउंट में आ, अगर आप अपने फ़ोन नंबर को वेरीफाई नहीं किए हैं तो आप वेरीफाई भी कर लीजिएगा। तो मैं इस पर भी ऑलरेडी एक video बना चुका हूँ, तो एक आप कर, कर लीजिएगा। उसके बाद आपको यहाँ सर्च बार में आपको Facebook custom username type करके सर्च करना है। Okay, Facebook custom username जैसे ही सर्च करेंगे तो आपको पेज को थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना है। ओके, और ये वाले ये वाले link your username Facebook help centre पर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ how are username and user IDs use on Facebook profile, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ create username hyper link दिखेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ username username create करने का ऑप्शन दिख जाता है। तो यहाँ आपको username username type करना है। अगर वो अवेलेबल होगा तो आप यहाँ से अपने username को क्रिएट customize कर सकते हैं या change कर सकते हैं। तो लाइक मैं टाइप कर लेता हूँ U A K U A K okay, ability पे चेक करते हैं। तो फ्रेंड्स से कह रहा है U A K is not available, मतलब ये अवेलेबल नहीं है तो आप दूसरा सिलेक्ट करें। तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। और यहाँ आपको सजेशन दे रहा है, अगर आपको ये पसंद आए तो यही आप username सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं इसमें से मुझे कोई पसंद नहीं है तो मैं अपना अपना username सेलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो चलिए मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ hello hello U A K. Okay, hello U A K. Okay, उसके बाद आपको यहाँ चेक एबिलिटी पर क्लिक करना है। ओके, तो friends hello U A K username available है, तो चलिए मैं यस पर क्लिक कर देता हूँ।
तो friends direct your friends Facebook dot com slash hello U A K हम लोगों का username means profile link create हो गया। अब जैसे ही इसे आ, इस इस लिंक पर आप किसी को इस लिंक को शेयर करेंगे और इस लिंक पर जैसे ही कोई क्लिक करता है तो आपके डायरेक्ट Facebook प्रोफाइल पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो मतलब फ्रेंड्स ये इस पर जैसे इसे कॉपी कर लेते हैं, ओके कॉपी लिंक कर लेते हैं, कॉपी लिंक एड्रेस। और जैसे ही आप इसे इसे कोई कोई भी गूगल या क्रोम ब्राउज़र के सर्च बार में इसे पेस्ट करते हैं, ओके पेस्ट करेंगे और जैसे ही सर्च करेंगे तो ये आपके डायरेक्ट Facebook Facebook प्रोफाइल के प्रोफाइल पर प्रोफाइल पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएगा। तो मतलब इसके ये फ़ायदे हैं, ओके। अब जैसे ही आप इस अपने Facebook ऐप को ओपन करते हैं और इस पर क्लिक करते हैं और थ्री डॉट्स पर क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ योर profile link के नीचे H T T P S colon double slash W W dot Facebook dot com slash hello U A K यानी मीन्स आपका profile link customize हो गया। पहले यहाँ है स्लैश के बाद बहुत बड़ा लंबा टेक्स्ट आता था जो आप आप यूनिक कर दिए हेलो यू ए के। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अपने profile link और URL को customize कर सकते हैं और इसके ये फ़ायदे हैं जो हम लोगों ने पहले बता जो पहले मैं आपको बता दिया। तो I hope friends यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो यूजफुल लगे तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।